हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम चंद्रशेखर है और मैं आपका स्वागत करता हूं आपके YouTube channel TOPCLASS MATHS पर। स्टार्ट करते हैं आज का सेशन और आज का सेशन धमाकेदार रहने वाला है और इसमें हम पिनेकल बुक का सॉल्यूशन कर रहे हैं और क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर आएगा 135 वाह, और यहाँ पर 135 से लेकर 160 प्रश्नों का सॉल्यूशन विद SHORT TRICK आपको मिल जाएगा। आपके लिए छोटा सा काम है, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब आपको कर देना है। और मैं आपको बता दूं कि अगर आप एक बार वीडियो को देखेंगे और एंड तक देखेंगे तो आपको एक एक सवाल और एक एक कॉन्सेप्ट आपको समझ में आएगा, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। और यहाँ पर मैं आपको पढ़ाता हूँ, SHORT TRICK के साथ पढ़ाता हूँ, बहुत बेसिक से ले जाता हूँ आपको, कहने का मतलब मैं जीरो टू हीरो ले जाता हूँ। स्टार्ट करते हैं, बस आपके लिए छोटा काम है कि चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर हम लगाएंगे आपकी स्क्रीन पर 135, और 135 क्या कहने की कोशिश करेगा देख लेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 135 आपकी देखिए स्क्रीन पर आ गया है, थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेते हैं। हाँ जी, अब बिल्कुल आपको करेक्टली दिखाई दे रहा है। चलो अब क्वेश्चन नंबर 135वां कहता क्या है आपसे देख लेते हैं। कहता है कि एक स्कूल है में लड़के और लड़कियों का जो अनुपात है संख्याओं का वो सत्रह अनुपात बारह है। चलो ठीक है, यानी कि यहाँ पर मैंने उठाई कलम और यहाँ पर मैंने लिख दिए लड़के यानी कि बॉयज़ और गर्ल्स का जो रेशियो है वो 17 RATIO 12 है। Is that okay? चलो, और स्कूल में छात्रों की कुल संख्या 1305 है। कहने का मतलब ये है कि स्कूल में जो टोटल स्टूडेंट हैं, जिसमें बॉयज़ भी आते हैं और गर्ल्स भी आते हैं, उन सभी को मिला लिया जाए तो 1305 बैठते हैं। कहने का मतलब 1305 होते हैं। स्कूल में लड़कों की संख्या बतानी है, मतलब बॉयज़ और गर्ल्स मिला के टोटल स्टूडेंट। तो प्यारे बच्चों टोटल स्टूडेंट कितने हैं? तो आपने कहा 17 और 12, 29, क्लियर। और 29 जो कि टोटल रिप्रेजेंट करता है रेशियो के टर्म्स में, इसकी ओरिजिनल वैल्यू है 1305। आपको कोई भी इशू नहीं है, ठीक है। आपको निकालना क्या है, स्कूल में लड़कों की संख्या, जो डिज़ायर वैल्यू होती है ना, जो आपको निकालनी होती है, वो इनटू में डायरेक्टली रख दीजिए। डिज़ायर क्या निकालना है, स्कूल में लड़कों की संख्या, और यहाँ पर जो लड़के हैं आपके वो 17 के फॉर्म्स में है, मतलब 17 यूनिट के फॉर्म्स में है। बस डायरेक्टली यहाँ पर एक यूनिट की वैल्यू जो आएगी वो रिप्रेजेंट करेगी टोटल नंबर ऑफ बॉयज़, ठीक है। चलो करते हैं, बस कैलकुलेशन करनी है और कोई भी इशू नहीं है।
जब आप तीस का पहाड़ा पढ़ते हैं, तीस का टेबल पढ़ते हैं, थर्टी का टेबल पढ़ते हैं, तो थर्टी फोर जा होता है एक सौ बीस, और वहाँ अगर आप उनतीस का पढ़ेंगे तो चार कम करना पड़ेगा, इट मीन्स एक सौ सोलह आ जाएगा। तो एक सौ सोलह यानी कि मैं ये कह सकता हूँ, जैसे आपने एक सौ सोलह पढ़ा यानी कि आप कह सकते हैं चार बार पूरा पूरा चला गया, और यहाँ पर बचा कितना, आपने कहा बचा फोर्टीन, वन फोर्टी फाइव, और ट्वेंटी नाइन फाइव जा होता है वन फोर्टी फाइव, यानी कि फोर्टी फाइव टाइम्स कट गया। ये पुटिंग वैल्यू आ गई और मल्टीप्लाई कर देंगे सेवेंटी से, और जो भी वन यूनिट की वैल्यू आएगी ना वही आपका होगा क्या, बॉयज़ के नंबर्स। अब करेंगे मल्टीप्लाई, सत्रह का गुणा पैंतालीस में करेंगे तो क्या आएगा, सत्रह पंजे पिचासी की पाँच, ठीक, कैरी कितनी आठ, सत्रह चौक अड़सठ और आठ हो जाएगा छिहत्तर, और एक यूनिट ये रिप्रेजेंट करेगा टोटल बॉयज़ को, जो कि सात सौ पैंसठ है। और ऑप्शन नंबर आपका कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आने वाला है, देख लेंगे क्या कहने की कोशिश करता है अगला प्रश्न। अगला प्रश्न वन थर्टी सिक्स आपकी स्क्रीन पर आता दिखाई दे रहा है। देखिए वन थर्टी सिक्स, अब वन थर्टी सिक्स आपसे क्या कहने की कोशिश करता है अच्छे से देख लेंगे, ठीक है। इसको करते हैं पहले रफ। क्वेश्चन नंबर one thirty six, one thirty six का कहना यह है कि यहाँ पर जो तिरसठ हज़ार आठ सौ रुपये हैं, यानी कि sixty three thousand eight hundred जो रुपीज़ हैं, उनको आपको डिस्ट्रीब्यूट करना है ए और बी में। चलो, जहाँ ए को मिलता है चार भाग और बी के हिस्से में आता है सात भाग, है ना, यानी कि फोर RATIO सेवन दोनों के बीच में बंटवारा है। जहां आपको बांटना किसे है, आपको बी को द्वारा प्राप्त की गई राशि बतानी है। तो बी को मिलता कितना है, ए को चार मिलता है, बी को सात मिलता है, दोनों को कितना मिलता है ग्यारह यूनिट। ग्यारह की वैल्यू एक्चुअल में कितना है six three eight double zero. आपका डिज़ायर क्या है, आपका डिज़ायर ये है कि आपको निकालना है बी को कितना मिलता है। तो आपने कहा बी को मिलता है सेवन यूनिट, जो डिज़ायर है वो डायरेक्टली राइट हैंड साइड में मल्टीप्लाई कर लेते हैं। इलेवन से कटेगा ये, इलेवन फाइव ज़ा फिफ्टी फाइव बचेगा एट, इलेवन एट ज़ा एट्टी एट और सेवन का मल्टीप्लाई कर लेंगे, और यहाँ जो वन आएगा वो आपकी डिज़ायर वैल्यू होगी जो आप चाहते हैं, चाहते हैं बी का मान वही आएगा। सात आड़े छप्पन की छः, कैरी कितनी पाँच, सात पंजे पैंतीस और पाँच चालीस। एक प्यारा सा आंसर आपको देखने को मिलेगा वन यूनिट का, जो कि है four zero six zero zero, option number A correct है। इसका ले लीजिए स्क्रीनशॉट। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, एक सौ सैंतीसवां प्रश्न है, देखिए अच्छे से ले लिया होगा स्क्रीनशॉट। देखो क्वेश्चन नंबर देखिए 137 आपसे कहने की कोशिश क्या करता है, कहता है कि एक चुनाव हुआ है जिसमें दो लोगों ने पार्टिसिपेट किया है, मतलब दो उम्मीदवार खड़े हुए हैं। यहाँ पर जो वोट मिला है ना वो 4 और 9 के अनुपात में मिला है। मुझे एक बात बताइए, पहला व्यक्ति ए है जिसको 4 यूनिट वोटिंग हुई है, दूसरा व्यक्ति बी है जिसके लिए वोटिंग हुई है 9 यूनिट, कोई भी इशू नहीं है। यदि सफल उम्मीदवार को, सफल कौन होगा, जीतेगा कौन, 9 यूनिट वाला या 4 यूनिट वाला? आपने कहा 9 यूनिट वाला जीतेगा क्योंकि ज़्यादा वोट मिले। तो जो सफ़ेद, सॉरी सफ़ेद नहीं, सफल, जो सफल उम्मीदवार है उसको मिलते हैं nine eight four three two one vote. सफल कितना है, 9 यूनिट, और इसके पक्ष में कितने वोट जाते हैं, nine eight four three two one. आपको किसका निकालना है, तो असफल को कितने मिले हैं, तो असफल को मिले हैं 4 यूनिट, जो आपका डिज़ायर है, और डिज़ायर होता है वो डायरेक्टली राइट हैंड साइड में मल्टीप्लाई कर लेते हैं, और 1 यूनिट का मान ही आपको डिज़ायर वैल्यू देता है जो आप चाहते हैं। चाहते तो आप बहुत कुछ है पर मिलता वही है जो आप करते हैं। कहते हैं ना, you do not get what you want, you get what you are, यानी जो आप करते हो है ना वही आपको मिलता है, चाहने से कुछ नहीं होता। ठीक है, पॉइंट पर आते हैं। 9 से काट लेंगे, 9 वन जा नाइन, है ना, कोई भी इशू नहीं है। फिर आगे चलेंगे, 8 में जाएगा नहीं, 0 लगा लेंगे, नब्बे नब्बे इक्यासी हो जाएगा, बच्चे का 3, है ना, नौ तिया सत्ताईस हो जाएगा, बच्चे का 6, और नौ छिंग चौवन हो जाएगा, बचेगा कितना 8, और नब्बे नब्बे इक्यासी हो जाएगा, पूरा पूरा डिविजिबल हो गया। यहाँ 1 यूनिट ही रिप्रेजेंट करेगा जो आप चाहते हैं। 4 का मल्टीप्लाई कर लीजिए, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स की सिक्स कैरी थ्री, फोर सिक्स जा twenty, twenty four, twenty four and three twenty seven की सेवन, कैरी कितनी टू, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू फोर्टीन, फोर्टीन की फोर, इतना ही करेंगे, मैच करा लेंगे, 4 7 6, यही आंसर है हमारा 4 3 7 4 7 6। अगला प्रश्न, इसका लीजिए स्क्रीनशॉट। अगला प्रश्न आपके समक्ष आता हुआ आपको दिखाई देगा राइट now. Question number 138 क्या कहने की कोशिश करता है अभी हम देख लेंगे। इसको कर देते हैं रफ। देखिए क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़तीसवां कहने की कोशिश करता है कि यदि बावन, सैंतालीस, बीस और उन्नीस, बावन, fifty two, forty seven, twenty and nineteen में से प्रत्येक में से x को कम किया जाए तो ये आपस में प्रोपोर्शनल में हो जाएंगे, समानुपाती में हो जाएंगे। तो आपको x प्लस फोर और x माइनस एट के बीच मध्य अनुपाती निकालना है। तो मध्य अनुपाती किसके बीच निकालना है आपको, x प्लस फोर और x माइनस एट। मध्य अनुपाती आप जानते हैं, जिन दो संख्याओं में मध्य अनुपाती निकालना है उनका गुणा कराते हैं, उनको अंडर रूट में बैठा देते हैं, यही निकलता है मीन प्रोपोर्शनल। चलो एक बात बताओ, क्या आप विद ऑप्शन से नहीं उठा सकते? बिल्कुल उठा सकते हैं, आपको यही तो निकालना है, ये करने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्टली कर सकते हैं। मुझे एक बात बताइए, x की कौन सी वैल्यू पुट करूँ कि यहाँ पर ये अंडर रूट में से बाहर आ जाए, क्योंकि यहाँ पर ये जो आंसर है ना आठ बारह नौ दस, इसका मतलब ये है कि यहाँ पर आपने अंडर रूट लिया होगा इन दोनों संख्याओं का, तब ये आंसर आए होंगे। ठीक है, चलो अब मुझे एक बात बताइए, अगर मैं x का मान आठ से कम लेता हूँ, सुनिएगा, आठ से कम लेता हूँ, अगर मैंने लिया एक तो माइनस का सात आएगा और माइनस रह जाएगा और माइनस में इनफाइनाइट मतलब अपरिभाषित हो जाएगा, आप निकाल नहीं सकते, माइनस फंस जाएगा। ऐसे ही आपको ये पता होना चाहिए x का मान आठ से बड़ा होना चाहिए, आठ लेंगे तो जीरो आ जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। तो आठ से बड़ा आपके माइंड में आया कि x का मान नौ ले लेते हैं, अगर नौ ले लिया तो नौ में से आठ का यहाँ एक आएगा। क्लियर, आपको समझा रहा हूँ मैं। x का मान अगर आपने नौ ले लिया तो होगा क्या, मैं आपको दिखाना वाला। नौ ले लिया, नौ में से आठ गया एक आएगा, नौ प्लस चार यहाँ आ जाएगा तेरह, और तेरह गुणा एक फाइनली तेरह आएगा, अंडर हो नहीं पाएगा। चलो ये तो हमारा काम का नहीं रहा, यह बात, बात आपको समझ में आई होगी। अब x का मान आप बड़ा लेंगे, अगर लेते हैं दस, दस में से आठ गए दो, और दस और चार चौदह, चौदह दूनी अट्ठाईस, बिल्कुल नहीं होगा। अगर मैं x का मान दस ले लेता हूँ, दस ले चुका हूँ, ग्यारह लूँगा तो ग्यारह में से आठ गए तीन, और ग्यारह और चार पंद्रह, और पंद्रह तिया पैंतालीस, जो कि नहीं निकलेगा। अगर मैं x का मान बारह लेता हूँ, बारह में से आठ गए, देखो बारह लेता हूँ मैं, बारह में से आठ गया चार आएगा, और बारह और चार सोलह हो जाएगा, तो सोलह और चार दोनों के दोनों परफेक्ट स्क्वायर नंबर है। सोलह चौक चौंसठ और चौंसठ भी परफेक्ट स्क्वायर नंबर है जो कि आठ का होता है, यानी कि अगर अंडर निकालेंगे चौंसठ का तो आठ आंसर आएगा और आठ यहाँ पर है। समझ में आ गया? तो यानी कि आप डायरेक्टली बिना ऊपर वैल्यू निकाले भी कर सकते हैं, बट कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनको ऐसे नहीं करना है, तो उनके लिए बता रहा हूँ मैं। तो आप क्या करें, आप पूरी डायरेक्टली x की वैल्यू निकालें। उसके लिए क्या ट्रिक है वो देखिए। x का मान निकालना है तो पहले का चौथे से गुणा कीजिए और दूसरे का तीसरे से गुणा कीजिए और आपस में गुणा करके आप घटा लीजिए। उन्नीस दूनी अड़तीस की आठ, कैरी कितनी तीन, उन्नीस पंजे पचानवे, तीन अट्ठानवे, हो गया मल्टीप्लाई। दूसरे का तीसरे से कीजिए, सैंतालीस दूना चौरानवे होता है, जीरो लगा देंगे, कंप्लीट। और नीचे क्या आएगा, ऊपर जिन नंबर्स में आपने मल्टीप्लाई किया है उन्हीं नंबर को ऐड करके सबट्रैक्ट कर लो।
इन नंबर को जोड़ेंगे, 19 में 52 जोड़ेंगे तो कितना आएगा? आपने कहा 71 आएगा। माइनस जैसे ऊपर किया है वैसे नीचे करना है। ऊपर आपने मल्टीप्लाई करके सबस्ट्रैक्ट किया था, नीचे आप ऐड करके सबस्ट्रैक्ट कर देंगे, बात एक ही है। 47 में 20 जोड़ेंगे तो आएगा कितना? आपने मुझसे कहा 67 आ जाएगा। ऊपर का डिफरेंस कितना आया? आपने मुझसे कहा 48 आएगा और नीचे का डिफरेंस आएगा 4 का, और यहाँ पर आपकी x की वैल्यू 12 आ जाएगी। अब तो आ गई ना, अब 12 रख दीजिए। क्लियर? 12 प्लस 4, 12 माइनस 8। अब ये मत कहना कि अब कैसे मतलब डायरेक्टली आंसर उठा रहे हैं, अब तो बिल्कुल सिस्टमेटिकली किया है। बारह चार सोलह और बारह में से आठ के चार, सोलह चौक चौंसठ, अंडरूट में चौंसठ आएगा आंसर 8। इतना आप कर सकते हैं। चलो लीजिए स्क्रीनशॉट, और अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, देखते हैं हम। क्वेश्चन नंबर 139 करने की कोशिश करेंगे, एक अच्छा प्रश्न है और देख लेंगे। देखिए आपको पूरा टाइम दे रहा हूँ स्क्रीनशॉट लेने के लिए। क्वेश्चन नंबर 139 क्या कहता है? 139 लैंग्वेज को समझेंगे, क्योंकि लैंग्वेज ही मैथ्स है। अगर आपको मैथ्स अच्छा सीखना है तो आप पढ़ने सीख जाइए, पढ़ना सीख जाएंगे, लैंग्वेज सीख जाएंगे तो अपने आप समझ में आ जाएगा। मैथ्स मतलब पढ़ना का मतलब क्या है? पढ़ना ये नहीं है कि आपने ऐसे पढ़ दिया 8 साल पहले ए और बी की आयु का अनुपात ये है, इसका मतलब ये नहीं है। पढ़ने का मतलब ये समझते हुए पढ़ना कि क्वेश्चन की डिमांड क्या है, लैंग्वेज क्या है, वो कहना क्या चाहता है। ठीक है, आइए। 8 वर्ष पहले ए और बी की आयु का अनुपात चार अनुपात पाँच था। चलो तो यहाँ पर 8 वर्ष पहले, 8 वर्ष पहले, तो यहाँ पहले को मैं रिप्रेजेंट करता हूँ माइनस से, ठीक, पास्ट को। ए और बी की, ए और बी की आयु में अनुपात चार अनुपात पाँच था। 12 वर्ष बाद, आफ्टर 12 ईयर्स, 12 वर्ष बाद, बाद को मैं प्लस से रिप्रेजेंट करता हूँ। 12 वर्ष बाद इन दोनों की आयु में अनुपात तेरह अनुपात पाँच हो जाएगा। इट मीन्स थर्टीन ratio फिफ्टीन हो जाएगा। बी की वर्तमान आयु क्या है, यानी कि प्रेजेंट एज ऑफ बी, ये निकालनी है। कैसे निकालेंगे समझाता हूँ। यहाँ पर देखिए क्रॉस प्रोडक्ट मेथड लगाते हैं। कैसे लगाते हैं? मैं हमेशा आपसे कहता हूँ कि यहाँ डेविएशन गैप की कंडीशन में अलग अलग जुड़ जाते हैं। अलग मतलब ये माइनस का है प्लस का है, अलग अलग जुड़ जाएंगे गैप की कंडीशन में, ठीक है ना। तो यहाँ आठ बारह कितने का गैप हो गया, बीस का। आठ इधर बारह इधर, गैप हो गया बीस का, बीस और बीस, है ना। अब सुनिएगा, ये जो गैप आता है ना, इसको हम SHORT TRICK में करेंगे। कैसे करेंगे, आइए पहले पहले एक क्रॉस प्रोडक्ट ऊपर लगाते हैं। पंद्रह चौक साठ, तेरह पंजे पैंसठ, पैंसठ में से साठ गई, ऊपर का फर्क पाँच, एक लाइन में ख़त्म करेंगे।
नीचे जो एक जैसा आता है उसको कॉमन ले लेते हैं, आ गया बीस, और नीचे वाले रेशियो का डिफरेंस कर लेते हैं, पंद्रह में से तेरह गया दो, वो इसका मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ऊपर का डिफरेंस बराबर हो जाता है नीचे के डिफरेंस से, और ये पुटिंग वैल्यू आपकी आती है। पाँच से काट लीजिए, ये कटेगा चार बार और चार दूनी आठ, पुटिंग वैल्यू आ गई एट यूनिट। कितनी आ गई? एट यूनिट आ चुकी है, कोई भी दिक्कत नहीं है। किस में रखनी है? Present age of B, B की वर्तमान आयु, तो बी में रख दीजिए। हमेशा ध्यान रखना क्रॉस प्रोडक्ट मेथड हमेशा ऊपर वाले रेशियो की वैल्यू ओरिजिनल करता है, मतलब ये पुटिंग वैल्यू हमेशा ऊपर वाले रेशियो की निकलती है। फाइनली आपने आठ इसमें रख दिया, रख दिया, रख दिया और रख दिया, आठ पंजे चालीस, एट फाइव से फोर्टी आएगा। चालीस साल का आएगा बी आठ साल पहले, आठ साल पहले, आठ साल पहले कोई चालीस साल का है तो आज कितने का होगा? अड़तालीस का। पर आज नहीं पूछा है, नहीं आज ही पूछा है, आज ही पूछा है, तो आज बी की जो प्रेजेंट एज है वो हो जाएगी फोर्टी ईयर, जो कि ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। लीजिए स्क्रीनशॉट। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ रहा है जो कि क्वेश्चन नंबर होगा फोर्टी, और क्या कहने की कोशिश करेगा, थोड़ा सा बड़ा है पर कोई इशू नहीं है, आपको अच्छे से समझ में आएगा। देखिए इसको रब करते हैं, अच्छे से समझिएगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ चालीसवां कहने की क्या कोशिश करता है, देखिएगा। कहता है कि यहाँ पर जो आठ हज़ार दो सौ पैंतीस रुपये हैं, eight thousand two hundred thirty five rupees हैं, उसका डिस्ट्रीब्यूशन करना है। Eight two three five rupees का डिस्ट्रीब्यूशन करना है चार व्यक्तियों में, ए बी सी और डी में। सुनिएगा, जहां ए और बी के जो शेयर हैं, जो इन्वेस्टमेंट है, उनमें रेशियो है थ्री रेशियो फोर। इसको तीन भाग मिलता है तो इसको चार भाग मिलता है, ये गिवन है। अगला बी और सी का जो इन्वेस्टमेंट है एट और फाइव है। अगर बी को आठ मिलता है तो सी को पाँच मिलता है। और ध्यान रखना, पहले सबको नहीं लिखना, एक बार में सॉल्व करते हुए जाएं। कैसे? बी को यहाँ चार मिलता है, बी को यहाँ आठ मिलता है, बात गलत है, व्यक्ति एक है तो मिलने वाला पैसा भी तो एक ही होगा। तो यहाँ पर क्या कर लेंगे, यहाँ पर आप इसको भी आठ बना लेंगे, तो दो का मल्टीप्लाई यहाँ, दो का मल्टीप्लाई यहाँ, और नीचे तो कुछ करना ही नहीं है। फाइनली वो पहले से सेटिस्फाइड है। यहाँ तक रेशियो सेटिस्फाइड हो जाता है तीन व्यक्तियों का। आ जाता है सिक्स, आ जाता है एट, आ जाता है फाइव। ये आ गया तीन व्यक्तियों का रेशियो, ये फैमिली बन गई तीन व्यक्तियों की। और सी और डी का इन्वेस्टमेंट क्या है, सेवन और टेन का रेशियो रखता है। अगर सी को सात मिलता है तो डी को दस मिलता है पार्ट्स।
पर यहाँ सी को फाइव मिलता है, यहाँ सेवन, ये कैसे हो सकता है? मिलने वाला जो अमाउंट है वो तो एक जैसा रहेगा एक ही व्यक्ति के लिए। तो यहाँ सेवन का मल्टीप्लाई, इसका मतलब सात लड्डू इसे खिलाएंगे तो इसके दोस्त को भी खिलाएंगे तो इसके दोस्त को भी खिलाएंगे, पूरी फैमिली को खिलाएंगे भाई, रूट जाएंगे नहीं तो फैमिली। यहाँ पर फाइव का मल्टीप्लाई नीचे करेंगे तो इसकी फैमिली को खिला देंगे। अब ये फैमिली एक जैसी हो गई, ये हो गया फुल आपका रेशियो सेटिस्फाइड। हम्म, मैं डायरेक्टली भी कर सकता था ऊपर ही ऊपर, पर मुझे आपको समझाना पड़ेगा ना अच्छे से आराम से। फाइनली रेशियो कितना है, इसको मिलेगा फोर्टी टू पार्ट्स, इसको मिलेगा फिफ्टी सिक्स, इसको मिलेगा थर्टी फाइव और इसको मिलेगा फिफ्टी। ये आपको समझ में आया होगा रेशियो के टर्म्स में, ठीक है। यहाँ तक मिल गया। अब इन सब पैसों का वश-, अ, जो बंटवारा है, डिस्ट्रीब्यूशन इतने रुपए में करना है। बोला क्या है, ए और सी के हिस्से में अंतर, तो ए को मिलता है फोर्टी टू और सी को मिलता है थर्टी फाइव, इन दोनों में अंतर कितना है, सेवन यूनिट का, ये निकालना है। मैंने आपसे बोला था ये तो आपकी डिज़ायर वैल्यू है ना, इनटू में राइट हैंड साइड में रख देना, बट दिया क्या है, सबको ऐड करके ही दिया है। ऐड करो भाई, कितना आ जाएगा यहाँ, five six eleven twelve, eleven और टू थर्टीन, थर्टीन की थ्री, कैरी कितनी वन, वन और five six, six three nine, nine और फाइव फोर्टीन, फोर्टीन और फोर एटीन, एक सौ तिरासी की वैल्यू ये है। आपको डिज़ायर क्या निकालना है, seven unit, difference between A and C, ये निकालना है। जो वन यूनिट आएगा वो डायरेक्टली वैल्यू देगा आपकी डिफरेंस जो निकालना है ए और सी में। चलो करते हैं भाई, कैलकुलेशन ही करनी है और क्या कर सकते हैं, कुछ नहीं तो तीन से कटता हुआ दिखाई दे रहा है, पहले छोटा कर लीजिए, है ना। तो तीन से काटेंगे सिक्सटी वन टाइम्स, तीन से काट लो, तीन दूनी छः बचेगा दो, तीन सत्ते इक्कीस बचेगा एक, तीन चौक बारह बचेगा एक, तीन पंजे पंद्रह। अब इकसठ की बात करते हैं, इसको काट के देखिए, यहाँ पर छः चौक चौबीस, दो सौ चौवालीस आएंगे, यानी कि चार बार कटेगा, बचेगा कितना यहाँ पर, बचेगा यहाँ पर तीस, है ना, यानी कि तीन सौ पाँच, और तीन सौ पाँच में इकसठ का देंगे तो यहाँ पर आएगा फाइव टाइम्स, यानी कि फोर्टी फाइव का मल्टीप्लाई सेवन में करना है और आंसर प्राप्त कर लेना है। सेवन फाइव से थर्टी फाइव की फाइव कैरी कितनी थ्री, सेवन फोर से twenty eight and three thirty one, answer आ जाएगा। जो वन यूनिट का जो आपका डिज़ायर है, जो आपका डिज़ायर है वो क्या है, वो डिफरेंस निकालना है ए और सी में, जो कि सेवन यूनिट है, और एक्चुअल में उसी का वैल्यू क्या है, यहाँ पर तीन सौ पंद्रह आंसर आ चुका है। तो ऑप्शन देखेंगे और आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, और ऑप्शन देखेंगे तो आंसर यहाँ डी ठीक है। अगला प्रश्न आ रहा है आपकी स्क्रीन पर और क्या कहने की कोशिश करता है वो भी देख लेंगे। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आ रहा है एक सौ इकतालीसवां, क्या कहेगा आपसे ये हम देखेंगे। इसको करते हैं रफ। अब प्रॉपर टाइम मिल रहा होगा आपको स्क्रीनशॉट लेने का।
देखिए कहता क्या है कि सात वर्ष पहले ए और बी की आयु का अनुपात टू RATIO थ्री था। इसका मतलब ये है सात साल पहले, तो यहाँ पर माइनस सात से रिप्रेजेंट करेंगे। सात वर्ष पहले जो ए है ना और जो बी है उनकी आयु में अनुपात दो अनुपात तीन है, बिल्कुल ठीक है। चलो तीन वर्ष के बाद, आफ्टर थ्री इयर्स, तो तीन वर्ष के बाद प्लस तीन, तीन वर्ष के बाद उनकी आयु में अनुपात पाँच अनुपात सात हो जाता है। सबसे अच्छी बात क्या है कि इसमें आप एज भी पढ़ रहे हैं, इसमें आप पार्टनरशिप भी पढ़ रहे हैं, इसमें आप रेशियो तो होता ही है सबका, तो कहने का मतलब बहुत सारे चैप्टर आपके कंप्लीट हो रहे हैं। मिक्सचर एंड एलिगेशन भी है इसमें, तो तीन चार चैप्टर एक साथ कंप्लीट हो रहे हैं इस किताब के अकॉर्डिंग। उनकी वर्तमान आयु का योग क्या है, यानी कि इन दोनों की वर्तमान आयु का योगफल निकालना है। कैसे निकालेंगे, आइए। गैप कितने का है, आपने कहा दस का, अलग अलग जुड़ जाते हैं, माइनस प्लस जुड़ जाएंगे गैप की कंडीशन में, डेविएशन में, ठीक है। गैप की कंडीशन में ये मत कहना सर माइनस के साथ प्लस के तीन, माइनस के चार होते हैं। अरे ये कैलकुलेशन नहीं कर रहा मैं, यहाँ गैप की कंडीशन, गैप निकाल रहा हूँ। अलग अलग जुड़ जाते हैं, एक जैसे घट जाते हैं। यहाँ देखिए कितने गैप है, दस साल का, यहाँ दस साल का, सात दूनी चौदह, पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह में से चौदह गए, एक का फ़र्क है ऊपर, काम खत्म। नीचे का फ़र्क बहुत आसान होता है, एक जैसा डाटा है, कॉमन ले लीजिए और नीचे वाले रेशियो का डिफरेंस कर लीजिए, सात में पाँच गया दो और इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे। एक के पहाड़े में बीस, बीस बार आता है, पुटिंग वैल्यू बीस आ चुकी है, आ गई, आ गई। किसमें रखना है, उनकी वर्तमान आयु का योगफल। पहली बात, ये जो आती है पुटिंग वैल्यू वो हमेशा आती है ऊपर वाले रेशियो की, तो यहाँ पे रख दीजिए ट्वेंटी और यहाँ पे रख दीजिए ट्वेंटी, यानी कि ए चालीस साल का आएगा सात साल पहले, सात साल पहले चालीस साल का है, आज कितने का होगा, सात जोड़ लो, सैंतालीस का होगा। ये साठ साल का है, बीस सात साल पहले, आज कितने होगा, सड़सठ साल का, है ना। और आज ही इन दोनों की आयु का योगफल निकालना है, तो सेवन सेवन फोर्टीन की four carry one, six four ten और वन इलेवन, वन फोर्टीन, एक सौ चौदह आंसर है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। लीजिए स्क्रीनशॉट। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, क्वेश्चन नंबर एक सौ बयालीस में देखेंगे, क्या कहने की कोशिश करेगा देख लेंगे। इसको करते हैं रफ। अगर बच्चों आपको समझ में आ रहा है ना तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। आप बड़े-बड़े टीचरों को तो शेयर कर देते हैं, पर जो इतनी मेहनत करा रहा है इस किताब का सॉल्यूशन अच्छे-अच्छे टीचर नहीं करा रहे हैं।
मैं कराना चाहता हूँ बट आपका सपोर्ट चाहिए मुझे। 142 एक्स और वाई की आय का अनुपात, यानी कि यहाँ पर दिया है कि इनकम ऑफ एक्स और इनकम ऑफ वाई का जो रेशियो है वो गिवन है। तो एक्स और वाई लिया आपने, इनकम का रेशियो लिया एक्स और वाई के जो टू रेशियो थ्री के टर्म्स में है। चलो, और उनके जो एक्सपेंस है, मतलब उनका जो एक्सपेंडिचर है, व्यय है, उनमें जो रेशियो है फोर रेशियो फाइव है, चार पाँच का अनुपात है। यदि एक्स और वाई क्रम से पाँच हज़ार और सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपये बचाते हैं, यानी सेविंग्स की बात करें ओरिजिनल, तो एक्स की सेविंग्स है पाँच हज़ार रुपये और जबकि वाई की सेविंग्स है सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपये, ठीक है। तो एक्स का जो इनकम है वो क्या होगा, एक्स का इनकम कैसे करेंगे, क्रॉस प्रोडक्ट मेथड, आसान ही है, कठिन नहीं है। पाँच दूनी दस, चार तिया बारह, ऊपर का फर्क आ जाएगा दो, पाँच दूनी दस, चार तिया बारह, ठीक है, कुछ नहीं रहा हमारा, फाइनली डिफरेंस आ जाएगा दो, ऊपर का। नीचे का, नीचे का अलग अलग डाटा है तो आप कॉमन नहीं ले सकते, मल्टीप्लाई ही करना पड़ेगा। जब आप देखिए अच्छे से सुनिएगा, जब यहाँ पर देखिए दोनों जीरो यहाँ पर कॉमन है, कॉमन है ना, दोनों जीरो कॉमन है तो आप कॉमन ले लीजिए। यहाँ एक सौ पचहत्तर है, यहाँ पचास बचा है, तो एक सौ पचहत्तर का गुणा चार में करेंगे तो कितना आएगा। पहली बात तो आप ये देखिए कि यहाँ अगर मैं पढ़ लेता हूँ इसको, सत्रह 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 सत्रह, सत्रह चौक अड़सठ होता है, सिक्सटी एट होता है। यहाँ पाँच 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 पाँच, ये मिलाकर हमारे हो जाएंगे यहाँ पर बीस, है ना। तो यहाँ पर मिल जाएगा आपको कितना, सात सौ, ठीक है। गुणा भी कर सकते हैं, चार पंजे बीस की जीरो, कैरी दो, चार सट्टे अट्ठाईस और दो तीस की जीरो, कैरी कितनी तीन, चार एकम चार और तीन सात, यानी सात सौ मिल जाएगा। ओके, और यहाँ पर आपको मिलेगा जब पचास में मल्टीप्लाई करेंगे पाँच का तो ढाई सौ। अब इन दोनों का डिफरेंस क्या है, इन दोनों का डिफरेंस क्या है, तो सात सौ में से ढाई सौ जाएंगे तो साढ़े चार सौ बचेंगे, तो साढ़े चार सौ यहाँ लिख दीजिए। मैंने कॉमन जीरो तो ले लिया है। तो ऊपर का डिफरेंस नीचे के डिफरेंस के बराबर होता है। दो से आप काट पा रहे हैं इसको, हाँ जी काट पा रहे हैं। कितने बार कटेगा, टू टाइम्स, टू टाइम्स या वन, फाइव टाइम्स जीरो जीरो। ये आ गई पुटिंग वैल्यू ऊपर वाले, ऊपर वाले इनकम की। निकालना है एक्स की आय क्या है, तो एक्स की आय यहाँ पर रख दीजिए बाईस हज़ार पाँच सौ रख देंगे, तो एक्स की आय कितनी आएगी, आपने डबल कर लिया दो सौ पच्चीस का चार सौ पचास और जीरो लगा लिए दो, यानी कि एक्स की आय पैंतालीस हज़ार है। Income of A is forty five thousand right now. Okay, तो यहाँ फोर्टी फाइव थाउजेंड हमें ऑप्शन डी दिखाई दे रहा है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ रहा है। अगर आपको अच्छा लग रहा है वीडियो तो शेयर प्लीज़ ज़रूर कीजिएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ गया वन फोर्टी थ्री। वन फोर्टी थ्री क्या कहता है देखिए, कहता है कि सोलह हज़ार दो सौ रुपये की राशि का बंटवारा करना है तीन लोगों में, कर दिया। ए, बी और सी, कितनी राशि है? सोलह हज़ार दो सौ रुपये। यदि ए को बारह सौ रुपये कम मिलते हैं तो शेयरों का अनुपात तीन चार पाँच हो जाता है। तो प्रारंभ में ए का हिस्सा क्या है? सुनिएगा, मैंने कहा कि ए को अगर बारह सौ रुपये कम मिलते हैं तो अगर बारह सौ रुपये कम मिलते हैं तो वो टोटल में से ही तो जा रहे हैं। इसका मतलब अगर मैं सोलह हज़ार दो सौ में से बारह सौ रुपये निकाल दूँ कितने बचेंगे? आपने मुझसे कहा पंद्रह हज़ार रुपये। इसका मतलब ये है कि अब जो बंटवारा होगा वो पंद्रह हज़ार में से होगा, पंद्रह हज़ार में से होगा, जबकि अब जो अनुपात है वो तीन चार पाँच है बारह सौ रुपये निकालने के बाद, और तीन चार सात पाँच होता है बारह, बारह यूनिट की वैल्यू पंद्रह हज़ार है। बारह से काटेंगे, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व बचेगा थ्री, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर बचेगा कितना सिक्स, है ना, कोई इशू नहीं है। ट्वेल्व फाइव जा बारह सौ पचास बार कट के आएगी पुटिंग वैल्यू, ठीक है, ओके। तो यहाँ पर पूछा है प्रारंभ में ए का हिस्सा क्या था। ए का हिस्सा बारह सौ पचास इसमें रख दीजिए थ्री में, तो आप थ्री में रख देंगे तो यहाँ पर आ जाएगा तीन हज़ार सात सौ पचास रुपये। ये वो हिस्सा मिलेगा, ये वो पार्ट्स मिलेगा जब ए के बारह सौ रुपये कम हो गए हैं। इसमें बारह सौ रुपये और ऐड कर लो तो ए को मिलने वाला जो बटुए में पैसा है वो ज़ीरो फाइव नाइन फोर उनचास सौ पचास रुपये है, फोर नाइन फाइव ज़ीरो है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, क्वेश्चन नंबर वन फोर्टी फोर देखेंगे कैसे करना है, अच्छे से इसको हम मेंटेन करेंगे। क्वेश्चन बहुत अच्छा है ये, देखो इसको रफ करते हैं। ये कहता है वन फोर्टी फोर क्या कहता है कि यहाँ ए बी सी कंचों के बॉक्स हैं जिसमें जो कंचे रखे हैं ना वो दो, तीन और चार के अनुपात में रखे हैं ए बी सी में। इन बॉक्सों में कंचों की कुल संख्या तीन सौ साठ है। कितने कंचे हैं? तीन सौ साठ, यानी कि दो तीन चार अकॉर्डिंग टू रेशियो सबके कंचे मिला लूँ तो नौ यूनिट बैठते हैं और नौ की वैल्यू तीन सौ साठ कंचे हैं एक्चुअल में। नौ के पाड़े में तीन सौ साठ आता है कितने बार? आपने कहा चालीस बार। पुटिंग वैल्यू आ गई इन कंचों की। क्या मैं चालीस यहाँ पर रख दूँ? तो मैंने कहा ए प्रकार के कंचे मेरे पास अस्सी थे, 40 यहाँ पर रखा, बी प्रकार के कंचे 120 थे और 40 यहाँ रखा, सी प्रकार के कंचे 160 थे। चलो अब आपसे पता है क्या कह रहा है, उपरोक्त अनुपात को निम्न में से किसके द्वारा तीन आठ साठ के अनुपात में बदला जा सकता है, यानी कि आपको थ्री एट सेवन के रेशियो में बदला जा सकता है कौन सा ऑप्शन उठाने पर। तो पहले तो हम पहले ही ऑप्शन उठाएंगे। चलो पहला ऑप्शन उठा लेते हैं। पहला ऑप्शन क्या कहता है कि यहाँ पर जो ए के कंचे हैं 80, बी के कंचे हैं 120, सी के कंचे हैं 160, तो 20 कंचे हैं वो ए से बी में और 20 कंचे सी से बी में ट्रांसफ़र किए जाते हैं। देखना अच्छे से, ए से बी में कितने जाते हैं, देखो ए से बी में 20 कंचे। चलो तो ए से 20 कंचे निकलेंगे और बी में चले जाएंगे, ये बोला है। अगला 20 कंचे सी से बी में जाते हैं, सी से बी में, तो सी में से निकलेंगे 20 कंचे और बी में चले जाएंगे, ये बोला गया है। तब जाके जो रेशियो होना चाहिए वो तीन आठ सात होना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो ठीक है ऑप्शन। चलो ये 60 हो गया, ये 160 हो गया ऐड करने पर, और ये हो गया आपका 140। रेशियो देखो 0 0 0, दो से काटेंगे 3 बार, 8 बार और 7 बार, बिल्कुल ऑप्शन एक करेक्ट है आपका, उससे ही इसका अनुपात तीन आठ सात हो रहा है, बिल्कुल करेक्ट आंसर। तो ऑप्शन फर्स्ट की सहायता से आप टिक कर सकते हैं। देखो भाई ऑप्शन चेक कर लेते हैं, यहाँ पर नीचे देखिए ये चार ऑप्शन थे और यहाँ पर ये कह रहा है कि इनमें से कौन सा सही है। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन सी, और सी कहता है कि फर्स्ट वाले की सहायता से आंसर निकल सकता है, तो यही करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, ले लीजिए इसका स्क्रीनशॉट, आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, मैं ऐसी आशा करता हूँ। क्वेश्चन नंबर 145 बड़ा ही इजी सा क्वेश्चन है, आप इसको यूं ही फेंक देंगे हवा में। देखिए 145 में आपको करना क्या है, कहता है कि फोर ए, फाइव बी और एट सी आपस में इक्वल हैं, तो ए बी सी का रेशियो निकालो। फोर ए, फाइव बी और एट सी आपस में इक्वल है, तो रेशियो निकालो ए बी सी में। कैसे निकालना, बहुत ही आसान तरीका है। तरीका क्या है, कैसे करेंगे, भगवान की दुआ से ए के पास 4 है, क्या नहीं है, 5 और 8, बस ए का काम हो गया रेशियो। बी के पास भगवान की दुआ से 5 है, क्या नहीं है, 4 और 8।
सी की बात करते हैं, भगवान की दुआ से आठ है, क्या नहीं है, चार और पाँच, बस ज़्यादा बुद्धि लगाने की जरूरत नहीं है, एलसीएम मेथड लेने की आवश्यकता नहीं है। फाइनली चार एकम चार एकम और चार दूनी, और ये आ जाएगा ten ratio eight ratio five, यही आपका करेक्ट आंसर है, जो कि ऑप्शन नंबर कुछ दिखाई दे रहा है। हाँ जी, पहला करेक्ट है, ले लीजिए स्क्रीनशॉट। अगला प्रश्न आता है क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 146, और देख लेंगे 146 क्या कहता है। 146 का कहना यह है कि मैं ऐसे नहीं निकलूँगा, मैं कुछ काम करवाऊँगा कि उनतालीस सौ रुपये की राशि को पी क्यू आर जो तीन व्यक्ति है उसमें डिस्ट्रीब्यूट करना है। पी क्यू आर में कितना डिस्ट्रीब्यूट करना है आपको, उनतालीस सौ रुपये को। कहता है कि आर को ना पी के हिस्से का टू अपॉन फाइव, यानी कि कह सकते हैं आर को पी के हिस्से का दो बट्टे पाँचवा हिस्सा मिलता है, ठीक है, यानी कि टू फिफ्थ मिलता है हिस्सा आर को पी का। तो आर को पी के हिस्से का दो बट्टे पाँच, आर को पी के हिस्से का दो बट्टे पाँच, जिससे तुलना करते हैं वो डिनोमिनेटर ले लेता है और जो तुलना कर रहा है वो न्यूमरेटर लेता है, काम खत्म। आगे क्यू को आर के हिस्से का तीन गुना मिलता है, क्यू को आर के हिस्से का तीन गुना, इसको तीन मिलता है, किसका, आर का, तो आर को दो मिला है, दो का तीन गुना ये हो जाएगा डायरेक्टली छः। आ गया भाई एक लाइन में रेशियो। चलो क्यू का हिस्सा क्या है, क्यू का हिस्सा सबको मिलाकर कितना मिलता है, आपने कहा तेरह यूनिट, इनको ऐड कर लिया है और तेरह की वैल्यू थ्री नाइन ज़ीरो ज़ीरो है। आपका डिज़ायर क्या है, क्या निकालना चाहते हो, क्यू, तो क्यू को मिलता है सिक्स, डायरेक्टली मल्टीप्लाई कर लीजिए, वन यूनिट की वैल्यू ही डिज़ायर होगा वैल्यू ऑफ क्यू के लिए। तेरह से तेरह तिया उनतालीस, तीन सौ और तीन सौ छिंग छः तिया अठारह, आंसर आ जाएगा अठारह सौ, जो कि ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। ले लीजिए स्क्रीनशॉट। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आता है 147 और देखेंगे क्या कहता है 147, डिमांड क्या है। करते हैं इसको रफ, एक बार देख लेते हैं क्या सब कुछ ओके ओके चल रहा है। हाँ जी, सब कुछ ओके ओके ही है, बढ़िया चल रहा है, कोई भी इशू नहीं है, ठीक है।
अब देखिए 147 कहता यह है कि एक स्कूल में कक्षा 10 के तीन वर्गों में छात्रों की संख्या three ratio five ratio eight है। यहाँ थ्री वर्ग है, पहला वर्ग ए है, दूसरा बी है और तीसरा सी है, और छात्रों की संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात पाँच अनुपात आठ है। यदि तीन खंडों में क्रम से पंद्रह, तीस और पंद्रह और अधिक छात्र आ जाते तो नया अनुपात four ratio seven ratio nine हो जाता। पहले ये सेटिस्फाइड देख लो कि यहाँ पर जो बढ़ रहे हैं वो क्या सेटिस्फाइड फॉर्म्स में है, कैसे। यहाँ पर कितना बढ़ रहा है, आपने कहा वन यूनिट, यहाँ पर टू यूनिट, यहाँ पर वन यूनिट। और आप देखिए डाटा में ये पंद्रह बढ़ रहा है, ये तीस बढ़ रहा है और ये पंद्रह बढ़ रहा है, जहाँ ये दोनों इक्वल बढ़ रहे हैं तो ये दोनों इक्वल बढ़ने चाहिए। यहाँ पर देखो अकॉर्डिंग टू रेशियो तीन से चार होना वन यूनिट बढ़ना है, ऐसे ही आठ से नौ बढ़ना वन यूनिट बढ़ना है। तो बिल्कुल ये इक्वल इक्वल है, सेटिस्फाइड है, आपको मज़ा आ गया। ये टू यूनिट है, कोई भी इशू नहीं है। एक के पाड़े में पंद्रह पंद्रह बार आता है, पुटिंग वैल्यू पंद्रह आ गई है, फिफ्टीन आ गई है। चाहे आप यहाँ से निकाल लीजिए तो भी फिफ्टीन ही आएगा। रखना किस में है कि प्रवेश से पहले छात्रों की कुल संख्या, प्रवेश से पहले छात्रों की कुल संख्या तीन पाँच आठ आठ सोलह थी, सोलह में रख दीजिए पंद्रह, आंसर प्राप्त कर लीजिए दो सौ चालीस। ये इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। ऑप्शन भी आपको मैं चेक करा देता हूँ, ऑप्शन है दो सौ चालीस मतलब सी। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ रहा है और जो कि क्वेश्चन नंबर 148 है। अच्छा प्रश्न है, अच्छा प्रश्न है, देखो, और लेटेस्ट प्रश्न है 2021 में आया है MTS में। 48 ग्राम वजन वाले एक अर्ध कीमती पत्थर की कीमत कितनी है? दो लाख तीस हज़ार चार सौ है, दो लाख तीस हज़ार चार सौ रुपये है। चलो, जिनका वजन पाँच सात के अनुपात में है, इसका मतलब इसके दो टुकड़े कर दिए हैं। जो पहला टुकड़ा है ए, क्लियर, उसका जो वजन है वो फाइव रेशियो के टर्म्स में है, दूसरे का जो वजन है सेवन रेशियो के टर्म्स में है। अगर मैं इन दोनों को जोड़ लूँ तो टोटल वजन कितना आएगा? आपने कहा बारह आएगा। यानी कि जब टूटा नहीं था तब वजन था बारह और टूटने के बाद दो पार्ट्स हुए हैं फाइव रेशियो सेवन के टर्म्स में हुए। यदि कीमत वजन के वर्ग के समानुपाती है, जो भी कीमत होगी ना, जो भी इसका प्राइस होगा वो इसके वजन के वर्ग के समानुपाती होगा। यानी कीमत कैसे पता चलेगी? जब इसका वजन है ना उस पर घात दो लगा देंगे, उसके समानुपाती होगी। चलो मुझे एक बात बताइए, एक बात बताइए, जब ये टूटा नहीं था तो टूटने से पहले, टूटने से पहले पहले इसका वजन कितना था? तो आपने कहा ट्वेल्व यूनिट, यहाँ पर कोई भी इश्यू नहीं है। और आपको पता है कीमत क्या थी? तो आपको तो पता है ना कि कीमत इसके वजन के वर्ग के समानुपाती होती है। तो वजन कितना है? बारह, और बारह का वर्ग कर लेंगे, यानी कीमत आएगी एक सौ चवालीस टूटने से पहले। और टूटने के बाद की बात करें, टूटने के बाद इसका वजन कैसे कैसे बटा है? आपने कहा पाँच और सात के अनुपात में बटा है, तो कीमत क्या होगी? कीमत क्या होगी? तो आपने कहा दो टुकड़े हैं तो इसकी कीमत होगी पाँच का वर्ग और इसकी कीमत होगी सात का वर्ग। डायरेक्टली कीमत निकाल ली मैंने। कीमत पच्चीस और उनचास, यहाँ पर कीमत आई होगी आपकी नौ पाँच चार एक, मतलब चौदह होते हैं तो एक ही आएगा, कह रही चार दो छः और एक सात, चौहत्तर। एक बात बताना चाह रहे हैं, इसका मतलब ये है सेवेंटी फोर आया है, इसका मतलब ये है जब ये टूटा नहीं था तब कीमत एक सौ चवालीस थी, एक सौ चवालीस थी, और टूटने के बाद चौहत्तर है, तो कितने का, कितने का लॉस हुआ है? सत्तर यूनिट का लॉस हुआ है। अब ये जो सत्तर यूनिट का लॉस हुआ है, निकालना क्या है? हानि बतानी है, लॉस ही बताना है। इसका मतलब ये है कि ये जो प्राइस है वो ओरिजिनल का है, ओरिजिनल है एक सौ चवालीस, इसी का प्राइस ये गिवन है, और आपको निकालना है लॉस, यानी कि आपको निकालना है सेवेंटी यूनिट की वैल्यू। बस कैलकुलेशन करनी है, आंसर आ जाएगा। कैलकुलेशन करनी है, आंसर आ जाएगा। बारह से काटेंगे बारह बार, बारह से काटेंगे, बारह एकम बारह, बचेगा ग्यारह, यानी कि एक सौ दस, ठीक। बारह नब्बे एक सौ आठ, बचेगा यहाँ पर दो, एक सौ दस में से एक सौ आठ घटाएंगे यानी कि चौबीस, बारह दूनी चौबीस। फिर बारह से काटेंगे, बारह से काट लो, बारह एकम बारह, बचेगा कितना? सेवन बहत्तर, बारह छिंग बहत्तर, और सोलह सौ का मल्टीप्लाई कर देंगे किसमें? सेवेंटी में, और सोलह सत्ते एक सौ बारह, और आंसर आ जाएगा हमारा ये एक लाख बारह हज़ार, जो कि ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। आशा कर रहा हूँ कि आपको समझ में आया होगा। और अगला क्वेश्चन पर मैं जा रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर 149 क्या कहेगा, क्या कहने की कोशिश करेगा, देखेंगे। बहुत आराम से बता रहा हूँ, एक एक बातें आपको अच्छे से बताई जा रही हैं, एज अ ट्यूशन बिल्कुल आपको पढ़ाया जा रहा है आराम से, कमज़ोर से कमज़ोर बच्चा भी समझ सकता है, ठीक है। ओके, 149, एक्स और वाई दो संख्याएं हैं। चलो एक्स और वाई दो संख्याएं हैं और कुछ ऐसा रिलेशन दिया है कि एक्स स्क्वायर अनुपात वाई स्क्वायर 49 ratio 64 है। जब एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर में ये रेशियो है, जब एक्स का वैल्यू निकालेंगे तो इधर अंडरूट चला जाएगा, तो एक्स और वाई का रेशियो में वैल्यू आएगी 49 अंडरूट में होता है 7, ये होता है 8। तो एक्स यहाँ पर 7 रेशियो के टर्म्स में है, वाई 8 रेशियो के टर्म्स में है। निकालना क्या है, वो कहता है कि आपको रेशियो निकालना है five x minus six y upon six x minus seven y, बस रख देना है, आंसर आ जाएगा। एक्स की प्लेस पर 7 और वाई की प्लेस पर 8, तो सेवन फाइव से थर्टी फाइव माइनस एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट, ऐसे नीचे करेंगे सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू माइनस एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स, ऊपर आएगा 8 में से 5 गया 3, यहाँ आपका बचेगा 1, 13 आएगा, और नीचे कितना आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा 14। तो कुछ ऐसा आंसर आएगा, दोनों माइनस में आएंगे वो तो कट जाएंगे, तेरह अनुपात चौदह करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन बी सही है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आता हुआ दिखाई दे रहा है आपको 150वां प्रश्न, और क्या कहने की कोशिश करता है हम लोग देख लेंगे अच्छे से। देखिए 150 क्वेश्चन, हम्म, 150वां प्रश्न कहता है कि यहाँ पर आपको दो संख्या उठानी है, उठा ली, पहली संख्या ए और दूसरी संख्या बी, और 4 और 5 के अनुपात में है। यदि पहली संख्या में से 2 घटाया जाता है तो पहली संख्या में से कितना घटाएंगे, अच्छे से सुनिएगा। ओरिजिनल वैल्यू 2 घटाई जाती है और दूसरी संख्या में 2 जोड़ा जाता है, ओरिजिनल वैल्यू 2 जोड़ी जाती है, ठीक, ओके। तो अनुपात हो जाता है दो अनुपात तीन। ऐसे सारे क्वेश्चन में आप क्या करेंगे, क्रॉस प्रोडक्ट मेथड निकालना क्या है, दोनों संख्याओं के बीच अंतर, अंतर होता है यह वाला, 5 और 4 में अंतर 1, ये निकालना भाई बहुत आसान है। चार तिया बारह, पाँच दूनी दस, बारह में से दस गए दो, ऊपर का फर्क नीचे का दो दो एक जैसा है ना, एक जैसा है तो कॉमन लिख लेंगे। और एक बात ध्यान रखनी है आपको, यहाँ पर एक जैसा होता है तब घटता है, अलग अलग जुड़ता है, इसका मतलब ये रेशियो जुड़ जाएगा, तीन और दो पाँच। बस मेरी बात ध्यान रखिए, मज़ा आ जाएगा आपको। 2 से how many times, 5 times, putting value आ गई, किस में रखनी है, दोनों के अंतर में रख दीजिए अंतर, और आंसर आपका 5 प्राप्त हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। अच्छा लगा होगा, कोशिश तो ये की जा रही है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए 151 क्या कहता है ये देख लेंगे हम लोग। 151 इसको करते हैं रफ।
देखिए कहता है क्वेश्चन की डिमांड ये है कि एक परीक्षा हुई है, पास भी होंगे फेल भी होंगे और रेशियो भी होगा। तो यहाँ जो उत्तीर्ण है और अनुत्तीर्ण है, यानी कि पास वालों का फेल वालों से जो अनुपात है वो है पाँच अनुपात दो। चलो, यदि जो फेल वाले हैं ना, अनुत्तीर्ण हैं, उनकी संख्या चौदह ज़्यादा होती है, चौदह अधिक होती है फेल वालों की, चौदह अधिक होती, तो उत्तीर्ण का अनुत्तीर्ण से रेशियो हो जाता फोर RATIO थ्री। परीक्षा में बैठने वाले उम्मीदवारों की संख्या, मुझे एक बात बताइए, यहाँ पर आपके फेल वाले ही तो बड़े हैं, क्या पास वाले बड़े हैं? नहीं, तो पास वाले तो एक जैसे रहने चाहिए पहले और बाद में, क्या एक जैसे यहाँ पर? आपने कहा बड़ा सा कहा नो, एक जैसा कर लीजिए। एक जैसा करने के लिए यहाँ फोर का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इसके साथी को भी खिलाएं चार का लड्डू, यहाँ ये पाँच की बर्फ़ी आएगी तो यहाँ इसके साथी को भी पाँच की बर्फ़ी मिलनी चाहिए। हो गया ना सेटिस्फाइड, हो गया। यानी कि फेल वाले पहले यहाँ पर अकॉर्डिंग टू रेशियो आठ थे, अब हो गए पंद्रह, कितने बढ़ रहे हैं? सात, और सात की वैल्यू ओरिजिनल कितनी है? Fourteen. How many times? Two times putting value आ गई। अब ये जो दो पुटिंग वैल्यू आई है, आत्मा आई है क्वेश्चन की दो, किस में रखनी है? रखनी है परीक्षा में बैठने वाले जो कुल उम्मीदवार हैं वो। तो पाँच चौक बीस और चार दूनी आठ, आठ और बीस अट्ठाईस, अट्ठाईस पुटिंग वैल्यू कितनी आई है? दो, अट्ठाईस दूनी छप्पन आंसर आएगा इसका, जो कि परीक्षा में बैठने वाले स्टूडेंट है फिफ्टी सिक्स। क्या हम गलत हैं? परीक्षा में बैठने वाले उम्मीदवारों की संख्या थी, कुछ गलत हुआ है क्या? कुछ गलत हुआ है क्या? वन सेकेंड देख लेते हैं। यहाँ पर एक परीक्षा में उत्तीर्ण और अनुत्तीर्ण होने वाले उम्मीदवारों की संख्या का अनुपात फाइव RATIO टू है। यदि अनुत्तीर्ण उम्मीदवारों की संख्या फोर्टीन अधिक होती तो उत्तीर्ण उम्मीदवारों की संख्या का अनुत्तीर्ण से होने वाला जो अनुपात है वो होता आपका फोर RATIO थ्री। ठीक है, परीक्षा में बैठने वाले उम्मीदवारों की संख्या थी, यानी कि पहले की निकालनी है। मेरा आंसर कितना आ रहा है? फिफ्टी सिक्स, और इसमें तो कोई कहीं है ही नहीं फिफ्टी सिक्स। फिर दोबारा चेक कर लें एक बार, कर लेते हैं। यहाँ आपने चार का मल्टीप्लाई करा पास में, ठीक है, यहाँ आपने फाइव का मल्टीप्लाई करा तो चार पंजे बीस और चार दूनी आठ, अट्ठाईस हो गया। पुटिंग वैल्यू आपने दो रख दी, बात तो सही आ रही है, है ना, बात तो सही आ रही है, यहाँ पर बिल्कुल सही कर रहे हैं। एक बार मुझे चेक करना पड़ेगा क्या दिक्कत क्या आ रही है। बिल्कुल सही किया है हमने, या प्रिंट का मिस्टेक है, बच्चों चेक कर लिया है, जो हमारा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है इसका आंसर तो यही है, ठीक है। उसमें क्या है कि यहाँ पर जो पास होने वाले हैं मतलब फेल होने वाले हैं चौदह अधिक होते और पास होने वाले चौदह कम होते, ये बोला गया है। तो आंसर निकालना था, यहाँ पर हम लिख नहीं पाए हैं, इसलिए इस क्वेश्चन का पर्टिकुलर इस क्वेश्चन का इसके ऑप्शन हटा देते हैं और इसका जो आंसर है ऑप्शन मत देखिएगा, आंसर इसका 56 ही है। अगला क्वेश्चन करते हैं और अगले क्वेश्चन का जो आंसर है उसको हम चेक करेंगे, क्वेश्चन नंबर 152, और देखेंगे अच्छे से। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, वही प्रिंटिंग मिस्टेक है, एक्चुअल में किताब में ही गलत दिया है। आपके पास अगर बुक है तो आप चेक करना कि उसने लैंग्वेज को सही से नहीं दिया, आप चेक कर लेना। Question number 152, X Y Z में जो अनुपात है वन टू थ्री का है, तो क्या करना है आपको डायरेक्टली वैल्यू रखनी है। यहाँ पर एक्स की वैल्यू कितनी है वन यूनिट, वाई की टू यूनिट, जेड की थ्री यूनिट, तो एक्स के स्थान पर वन, वाई के स्थान पर टू, जेड के स्थान पर थ्री रख देना। यहाँ पर रख दें क्या, रख दो। एक्स के स्थान पर पहले रख देते हैं X square plus two Y square plus Z square, नीचे देखो three X square minus two Y square plus four Z square. एक बार चेक कर लेते हैं क्या सब कुछ सही चल रहा है, क्या सब कुछ सही चल रहा है। हाँ बिल्कुल ठीक चल रहा है, कोई भी इशू नहीं है, सारा काम प्रॉपर हो रहा है। देखिए कुछ नहीं, x की वैल्यू कितनी है वन, y की टू और z की थ्री, लगा दीजिए ना। X के स्थान पर वन, वन का स्क्वायर वन प्लस y के स्थान पर टू, टू का स्क्वायर फोर, फोर टू जा एट, z के स्थान पर थ्री, थ्री का स्क्वायर नाइन, काम खत्म। नीचे x के स्थान पर वन, वन का स्क्वायर वन और वन थ्री जा थ्री माइनस y के स्थान पर टू, टू का स्क्वायर फोर, फोर टू जा एट, z के स्थान पर थ्री, थ्री का स्क्वायर नाइन, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स। फाइनली ऊपर आ जाएगा एटीन और नीचे आ जाएगा आपका माइनस के एट में से थ्री गया, माइनस के फाइव, थर्टी सिक्स में से फाइव गया, थर्टी वन, एटीन अपॉन थर्टी वन, जो कि ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें कुछ था ही नहीं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, क्वेश्चन नंबर 153। एक सौ तिरपनवा क्वेश्चन कहने की क्या कोशिश करता है कि ए और बी की जो इनकम है, इनकम का रेशियो गिवन है। आपको ये नहीं लगता मैं ऐसा करा चुका हूँ, बट मैं कराऊंगा फिर। इनकम ऑफ ए और इनकम ऑफ बी का रेशियो है two ratio three, sorry one ratio two.
और उनके जो खर्चे हैं ना, एक्सपेंडिचर है, उनमें दो तीन का अनुपात है। ठीक है, बोला है कि बी का जो व्यय है ना का अस्सी प्रतिशत उठाइए, यानी कि जो एक्सपेंस ऑफ बी है उसका एटी परसेंट उठाइए, वो होता है चार बटे पाँच, उठा लिया। ए की आय के बराबर है, इनकम ऑफ ए के क्या है, बराबर है। इसका मतलब क्या है, expenditure of B income of A में रेशियो क्या है, फाइव अपॉन फोर। तो यानी कि एक्सपेंडिचर ऑफ बी यानी कि ये और इनकम ऑफ ए ये, इन दोनों में अनुपात ये है। कभी भी अनुपात रखना है तो मैं आपको एक स्टेप बताऊं, पहले तो जिनकी बात हो रही है इन दोनों को सेम करो, सेम कर लो, यहाँ थ्री का मल्टीप्लाई तो यहाँ इसके साथी को भी, और जैसे ही सेम हो जाए ये रेशियो रख दो, काम बन गया। एक्सपेंडिचर ऑफ बी में अच्छे से सुनिएगा, मैंने क्या किया है, सेम किया है, तीन का मल्टीप्लाई तीन का मल्टीप्लाई, अब जो जिसका है उसमें रख दो, यानी कि एक्सपेंडिचर ऑफ बी कितना है five unit, expenditure of B कितना है फाइव, ये पाँच रख दो, और इनकम ऑफ ए यहाँ पे चार रख दो। अगर चार दिया है तो साथी को भी देना पड़ेगा, पाँच दिया है तो इसके साथी को भी देना पड़ेगा, हो गया सेटिस्फाइड। फाइनली ए कमाता कितना है बारह यूनिट, गवाता कितना है दस यूनिट, तो बचाता कितना है दो यूनिट। बी कमाता कितना है चौबीस यूनिट, गवाता कितना है पंद्रह, तो बचाता कितना है चौबीस में से पंद्रह गए नौ यूनिट, दो अनुपात नौ, यही करेक्ट आंसर है, ऑप्शन बी करेक्ट है। बिल्कुल समझ में आया होगा, मज़ा आया होगा आपको। अगला प्रश्न देखिए एक सौ चौवनवा आपसे क्या कहने की कोशिश करता है, देख लेंगे। चलो एक सौ चौवनवा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, है ना। थोड़ा टेक्निकल इश्यू हो गया है, देखना पड़ेगा हमें, थोड़ा सा टेक्निकल इश्यू हुआ है और इश्यू ख़त्म कर लिया गया है। ये एक सौ तिरपनवा क्वेश्चन आपका सॉल्व हो चुका है। अब आता है वन फिफ्टी फोर नंबर, करते हैं इसको रफ। अगर आपको अच्छा लग रहा है ना वीडियो तो प्लीज़ शेयर कर दीजिए, प्लीज़ प्लीज़ सपोर्ट कर दीजिए। चलो, यदि तीन संख्याएं एक तीन चार के अनुपात में हैं, चलो one ratio three ratio four के टर्म्स में है, तीन संख्याएं ले लीजिए ए बी और सी, और संख्याओं का जो योग का दुगना अस्सी है, दुगना अस्सी है तो एक गुना तो चालीस होगा ना, इनका अगर योग करें तो कितना आता है one three four eight unit, और उसी की वैल्यू फोर्टी के इक्वल है। दुगना अगर अस्सी है तो एक गुना चालीस के बराबर है। पुटिंग वैल्यू पाँच आ गई, किस में रखना है तो संख्याओं के वर्गों का अनुपात। बहुत बढ़िया, संख्याओं के वर्गों का अनुपात। पहली बात तो मुझे यही समझ में नहीं आया कि ये कितना स्टूपिड क्वेश्चन है, ये करना ही नहीं था आपको। संख्याओं के वर्गों का अनुपात यही कर देते, फाइनली आ जाता वन नाइन और सिक्सटीन। आपको हाथ ही नहीं लगाना, ये तो फालतू की चीज़ है। आ गया ऑप्शन नंबर यहाँ सी करेक्ट है, जो कि सबसे नीचे आया हुआ है।
मतलब चेंज हो गए, ऊपर नीचे हो गए, कोई दिक्कत नहीं है। 155 क्वेश्चन करेंगे हम लोग, है ना। चलो बहुत कुछ कह रहा है वैसे तो ये। 155 कहता है कि 360 छात्र हैं, स्टूडेंट्स हैं, जो कि ग्रेड 12 में विज्ञान और मानविकी में छात्रों की संख्या का अनुपात, अच्छा टोटल 360 है, उसमें से जो विज्ञान में है ना और मानविकी में, मानविकी में जो पढ़ते हैं उनकी संख्या का अनुपात दो अनुपात तीन है। जब कुछ नए छात्रों को प्रवेश दिया जाता है तो विज्ञान के छात्रों की संख्या में 18 की वृद्धि हो जाती है और विज्ञान के छात्रों का मानविकी के छात्रों से अनुपात तीन अनुपात पाँच हो जाता है। बिल्कुल सही बात है। चलो एक बात बताइए, यहाँ पर तो विज्ञान के छात्रों की संख्या में 18 की वृद्धि हो जाती है, इसका मतलब यह है कि कुछ नए छात्र आए, कुछ नए छात्र आए और नए आने पर विज्ञान वाले तो 18 बढ़ गए। यहाँ पर और क्या बोला है, विज्ञान के छात्रों का मानविकी के छात्रों से अनुपात ये हो जाता है। मानविकी में प्रवेश लेने वाले छात्रों की संख्या बताइए, मतलब कुछ छात्र आए, कुछ तो विज्ञान में गए होंगे, कुछ मानविकी में गए हैं, पर विज्ञान में जो आने वाले हैं वो 18 बढ़ने वाले हैं और मानविकी में बढ़ने वाले ये पता नहीं, ये बताना है, बट अनुपात हो जाता है तीन अनुपात पाँच। अब कैसे करें, कैसे करें? ऐसा अगर क्वेश्चन आ जाए ना, मैं तो आपसे ये कहूँगा डायरेक्टली टोटल निकाल के कर लीजिए। कैसे, दो और तीन पाँच, पाँच की वैल्यू कितनी है तीन सौ साठ ही तो पढ़ते हैं, पाँच से काट लीजिए, कितने बार कटेगा सेवेंटी टू टाइम्स, तो सेवेंटी टू यहाँ रख दिया, सेवेंटी टू यहाँ रख दिया। फाइनली विज्ञान में पहले कितने पढ़ते थे एक सौ चौवालीस, और इसमें कितने पढ़ते थे दो सौ सोलह मानविकी में। हाँ, आज अगर विज्ञान की बात करूँ तो कितने हो गए एक सौ चवालीस में अठारह जोड़ लो, आज विज्ञान में हो गए आठ चार बारह के दो हासिल बची एक, यहाँ चार एक पाँच छः, वन सिक्सटी टू हो गए। तो मानविकी में कितने हो गए होंगे ये आपको निकालना है। अब एक बात बताइए, अगर मैं कहूँ कि विज्ञान के जो स्टूडेंट्स हैं वो तीन यूनिट का टर्म्स है और तीन यूनिट की वैल्यू क्या है वन सिक्सटी टू, तो कितने गुना हुए, कितने बार हुए हैं? आपने कहा फाइव बार कटेगा और फोर बार, चौवन टाइम्स हुए हैं, चौवन टाइम्स, तो ये भी चौवन टाइम्स होंगे, फिफ्टी फोर टाइम्स होंगे। तो फिफ्टी फोर टाइम्स होके पाँच चौक बीस की जीरो, कैरी कितनी दो, पाँच पंजे पच्चीस और दो सत्ताईस, यानी कि पहले दो सौ सोलह छात्र थे मानविकी में, अब हो गए दो सौ सत्तर। कितने बड़े हैं, चौवालीस स्टूडेंट बढ़े हैं, बस घटा दीजिए, आगे आंसर। बस अच्छा ही क्वेश्चन है वैसे तो।
कितने बड़े हैं? अरे अरे चौवालीस नहीं, चौवन बड़े होंगे। हाँ चौवन ही बड़े हैं, आप घटा के देख लेना, चौवन ही बढ़ते हैं, कोई इश्यू नहीं है, गुस्सा मत कीजिए। अगला क्वेश्चन आ रहा है, हो जाता है कभी कभी थोड़ी बहुत मिस्टेक तो। 156, चलो क्या कहेगा 156, देखेंगे इसको। लग तो बड़ा रहा है बट है छोटा। एक कंपनी द्वारा अर्जित लाभ को कंपनी के अपने पैसे के निवेश के टर्म्स में तीनों दोस्त बांट लेते हैं। मतलब जो प्रॉफिट होगा ना वो इन्वेस्टमेंट के टर्म्स में बांटेंगे, यही प्रॉफिट का रेशियो है। लो, यदि सबसे अधिक निवेश करने वाले व्यक्ति का हिस्सा इतना है तो अन्य दो मित्रों द्वारा प्राप्त की गई राशि क्या है। चलो, सबसे अधिक मिलने वाला 11 यूनिट है, उसी की वैल्यू 2310 है। बचे हुए दो मित्रों को कितना मिलता है वो निकालना है। कितना मिलता है? 15। जो निकालते हैं डिजायर एक लाइन में कर लेंगे, 11 से 11 टू जा 11 वन जा, और 15 का मल्टीप्लाई कर लेंगे, आंसर आ जाएगा 1 यूनिट जो कि आप चाहते हैं। पंद्रह एकम पंद्रह की पाँच कैरी आ जाएगा एक, पंद्रह दूनी तीस और एक इकतीस, आंसर आएगा इकतीस पचास, जो कि दो अन्य उसके दोस्त थे ना उसको मिल जाता था। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखिए 157, 157 क्या कहेगा आपसे, देख लेंगे। 157 देखो, एक माँ और बेटी की वर्तमान आयु में अनुपात तीन अनुपात एक है। माँ है और बेटी है, प्रेजेंट में जो एज है वो तीन एक के अनुपात में है वर्तमान में, प्रेजेंट में। क्या बोल रहा है, पाँच वर्ष पहले, पाँच वर्ष पहले इनके बीच अनुपात पाँच अनुपात एक था। इकतालीस वर्ष बाद माँ की आयु क्या होगी? वाह वाह वाह, क्या बात है। कितने गैप है प्रेजेंट से पाँच साल पहले, पाँच साल का ही होगा। ओके, सेम क्वेश्चन, तीन एकम तीन, पाँच एकम पाँच, पाँच में से तीन गए, ऊपर का फर्क दो का, नीचे का एज वाले क्वेश्चन में एक कॉमन लेते हैं पाँच, और इन दोनों का डिफरेंस कर लेते हैं चार। पुटिंग वैल्यू कितनी आ गई? आपने कहा आ गई दस बार। माँ के बारे में बताना है तो माँ के बारे में बताइए, यहाँ पे रख दीजिए, तो यहाँ पर आ जाएगा तीस साल की थी आज माँ, हमें कब बतानी है? इकतालीस साल बाद, इकतालीस जोड़ दीजिए, माँ की उम्र आ जाएगी इकहत्तर, जो कि ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। अगला प्रश्न देखेंगे 158, और क्या कहेगा वो आपको हम समझा देंगे अच्छे से।
One fifty eight, one fifty eight क्या कहेगा क्वेश्चन देखो, ए और बी है ना, लिखे आपने, और इनकी आयु में जो अनुपात है ना, आयु में आय में छः ग्यारह का है, इनकी इनकम में, उनके एक्सपेंडिचर एक दो के अनुपात में है, वन RATIO टू के फॉर्म्स में है। ए और बी क्रम से नौ हज़ार और ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये बचाते हैं। ये नौ हज़ार रुपये बचाता है और ये ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये बचाता है। लो भैया सेविंग हो गई, ठीक। फाइनली क्रॉस प्रोडक्ट तो आप लगाएंगे लगाएंगे, मुझे आपसे आशा ही है कि आपको लगाना ही है। फाइनली बताना है वी का वे, वी का वे। बहुत अच्छा क्वेश्चन है भाई, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। चलो इनकम नहीं बतानी, और क्रॉस प्रोडक्ट हमेशा इनकम देता है। प्यारा सा क्वेश्चन है। छः दूनी बारह, ग्यारह कम ग्यारह, बारह में से ग्यारह का एक, ऊपर का फर्क, नीचे का देखो ग्यारह जो पाँच सौ है का मल्टीप्लाई एक में करेंगे तो ग्यारह हज़ार पाँच सौ ही आएगा, ठीक। और नौ हज़ार का मल्टीप्लाई दो में करेंगे तो आएगा अठारह हज़ार। और इन दोनों का डिफरेंस कितना आएगा, एक जैसे घट जाएगा, दोनों प्लस प्लस है ना, अरे पॉजिटिव पॉजिटिव है इसलिए नेगेटिव होता है, ठीक। माइनस करिए तो आप कहेंगे छः हज़ार पाँच सौ आएगा। कितना, छः हज़ार पाँच सौ आएगा। ये आ गई पुटिंग वैल्यू, आ गई ना। अब ये जो पुटिंग वैल्यू आई है सुनिएगा, बी में रख दीजिए। बी का इनकम कितना है, ग्यारह गुणा सिक्स फाइव जीरो जीरो। आप हमेशा ध्यान रखना, यहाँ पूछा है बी का व्यय, आप बी का व्यय यहाँ मत रख देना, क्योंकि हमेशा अगर क्रॉस प्रोडक्ट लगाते हैं तो हमेशा इन्वेस्टमेंट, इट मीन्स ऊपर वाले रेशियो का आंसर ओरिजिनल होता है, नीचे वाले का कभी नहीं होता, गलती मत कर देना। तो ग्यारह का मल्टीप्लाई कर लेते हैं। ग्यारह का मल्टीप्लाई क्या होता है, पहले एक कदम चलेंगे, फिर यहीं से दो कदम चलेंगे, छः पाँच ग्यारह की एक, हाजिर बची एक, फिर अगले दो कदम चलेंगे, छः और एक सात, ये हो गया मल्टीप्लाई। पता ये क्या है, ये आई है इनकम, किसकी आई है, ये आई है बी की इनकम। तो बी कमाता कितना है, seven one five zero zero, इकहत्तर हज़ार पाँच सौ, और उसमें से बचा कितना लेता है, ग्यारह हज़ार पाँच सौ। अगर मैं इनकम में से सेविंग को माइनस कर दूं, क्या मेरा एक्सपेंडिचर नहीं आएगा? आएगा, बिल्कुल आएगा। घटा दीजिए, आपने घटाया तो प्यारा सा आंसर पाया साठ हज़ार, और वही करेक्ट आंसर है जो कि ऑप्शन नंबर डी में आपको दिखाई देता है। अच्छा सा प्रश्न था। क्वेश्चन नंबर 159 पे हम जा रहे हैं, इसको करेंगे रफ। और देखो इनकम और एक्सपेंडिचर का ये क्वेश्चन मैं आपको करा चुका हूँ, दो पाँच अनुपात आया था इसका, तो आप करना, ठीक है। 160 देख लेते हैं, 160। चलो 160वां प्रश्न, ऐसे दो प्रश्न आ चुके हैं पिछले वीडियो में, जिसमें एक कराया था, एक आपको दिया था करने के लिए।
चलो इसको करा देता हूँ। देखो x और y की वर्तमान आयु का अनुपात, ठीक है, x और y की वर्तमान आय का अनुपात प्रेजेंट में कितना कमाता है वो पाँच और आठ के अनुपात में कमाता है। अच्छा प्रेजेंट में कमाता है, अगला क्वेश्चन, मतलब अच्छा क्वेश्चन है। पिछले वर्ष और वर्तमान वर्ष में जो उनकी व्यक्तिगत आय का अनुपात दो तीन है। अब ये तो हमारा वर्तमान का डाटा है, वर्तमान का डाटा है। वैसे ऐसे क्वेश्चनों में पिछले साल का RATIO दिया जाता है, अगर अगर मैंने प्रिंट सही से किया है तो, टाइपिंग सही से किया है तो, वरना गलती हो गई होगी तो फिर तो बाद में देखा जाएगा। पिछले वर्ष और वर्तमान वर्ष में उनकी व्यक्तिगत आय का अनुपात, इसका मतलब आप समझ रहे हो, ये वर्तमान वर्ष में कितनी है, तीन यूनिट, ये अनुपात है यहाँ पर। यानी कि मैं ये कह सकता हूँ, अच्छे से सुनिएगा मैं क्या कह रहा हूँ। मैं ये कह रहा हूँ कि यहाँ पर दो और तीन का अनुपात है और y का कितना है, तीन और चार का अनुपात है। यहाँ पर ये वर्तमान है, ये भी वर्तमान है और ये आपका पिछला है, ये आपका पिछला है। पहले थोड़ी सी स्याही डाल दी जाए, इंक ख़त्म हो गई है हमारी तो मज़ा नहीं आ रही है ना, थोड़ी इंक डाल दी जाए, थोड़ा सा वेट करना प्यारे बच्चों। इंक फिल कर लिए हमने, अब करते हैं इस क्वेश्चन को, देखिएगा। देखो यहाँ पर x और y की वर्तमान आयु है, ये वर्तमान और पिछले साल, ये वर्तमान और पिछले साल की आयु में अनुपात है। कभी भी ऐसा क्वेश्चन आता है तो आपको ये देखना पड़ेगा, अगर वर्तमान की गिवन है तो वर्तमान की एक जैसी करनी पड़ेगी, और एक जैसी करने की ट्रिक बता रहा हूँ। वर्तमान वर्तमान इन दोनों का एलसीएम लीजिए, यानी कि चार और तीन का एलसीएम आएगा बारह, तो बारह का मल्टीप्लाई ऊपर कर दीजिए। सुनिएगा जो बताया मैंने, ऐसा करने पर ये पिछले वर्ष की एक्स की, सॉरी प्रेजेंट साल की, अभी की एक्स की जो सैलरी है वो है बारह पंजे साठ, और वर्तमान की यहाँ कितनी है तीन, ये तो गलत है, एक जैसा होना चाहिए। साठ बनाने के लिए बीस का मल्टीप्लाई इसमें करेंगे, बीस का इसमें करेंगे। ऐसे ही वर्तमान में वाई की कितनी है बारह अट्ठे छियानवे, यहाँ पे कितनी है चार, चौबीस का मल्टीप्लाई कर लेंगे छियानवे बनाने के लिए, तो इसके साथी को देना पड़ेगा। हम्म? बोला क्या है, यदि पिछले वर्ष उनकी कुल आय, पिछले वर्ष एक्स की आय फोर्टी यूनिट और वाई की है सेवेंटी टू, दोनों की कितनी है यहाँ पर एक सौ बारह यूनिट, और इसी की वैल्यू ओरिजिनली फिफ्टी सिक्स थाउजेंड है। ये कटेगा पाँच सौ बार, पुटिंग वैल्यू आ गई पाँच सौ। किसमें रखनी है, वाई की वर्तमान आयु।
तो वाई की वर्तमान आयु ये वाली है छियानवे यूनिट, तो छियानवे में रख देंगे, पाँच सौ का मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक, आ जाएगा अड़तालीस हज़ार आंसर, जो कि ऑप्शन नंबर आपको मैं चेक कराता हूँ कौन सा है। पहला ही ठीक है, देखो फोर्टी एट थाउजेंड। और आज का जो लास्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर ये रहा वन सिक्सटी वन। अच्छे से देखिएगा, आपको मज़ा आने वाला है। देखिए कहता है यहाँ पर कि विनीत है वो विनोद से आठ वर्ष छोटा है। चलो, यानी कि विनोद बड़ा होगा, विनोद बड़ा होगा विनीत से कितना, आठ वर्ष। यदि चार वर्ष पहले उनकी आयु का अनुपात, यानी कि चार वर्ष पहले चले जाए ना, तो उनकी आयु में अनुपात वन और टू का था। इसका मतलब विनोद, विनोद यहाँ पर है और विनी यहाँ पर है, विनी छोटा है ना, ठीक। तो विनोद की वर्तमान आयु, विनोद की यानी कि बड़े वाले की, विनीत से विनोद कितना बड़ा है, वन यूनिट, वन की वैल्यू कितनी है, आठ। तो एक की टेबल में एट एट टाइम्स आता है, पुटिंग वैल्यू आ गई, एट यहाँ रख दीजिए और एट यहाँ रख दीजिए, यानी कि विनी की उम्र एट ईयर्स ओल्ड है और विनोद की सोलह है। सोलह कब है, चार साल पहले। आज कितने की हो जाएगी, बीस साल की। और आज ही विनोद की पूछी है, जो कि ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। इट मीन्स ट्वेंटी. तो मुझे लगता है आज का सेशन आपको अच्छा लगा है, अच्छा लगा है तो प्लीज़ शेयर कीजिए, सपोर्ट कीजिए। ऐसे ही मैं पूरी बुक ख़त्म कराऊंगा और भी बुक लेके आऊँगा। Thank you.